नमस्कर मैं डॉक्टर के के पांडे एमडी चाइडली स्पेशलिस्ट हो डेली में प्रैक्टिस करता हूँ बहुत सारे लोगों के सवाल है कि यह कहां से आया कब तक रहेगा आरेने क्या होती है मुटेशन क्या होता है वैक्सिन कब तक आएगी ट्रीटमेंट इसका क्या है प्लाजमा तेरपी सुना है बड़ा अच्छा होता है यह क्या होता है और सबसे बड़ा सवाल एक पिशिंट ने पूछा कि डॉक्टर साब हमने तो टीवी पे देखा था कि यह जिन्दा ही नहीं ह यह आजपास अमेरिका में डिस्कवर हुआ था तब से 2002 तक यह सांथ था 2002 में इसमें कुछ चेंज़े जाए और एक बिमारी हुई जिसको बोलते थे सार्स इसमें भी सांस की दिक्कत होती थी और बहुत ही खतरनाग बिमारी थी यह फिर 2012-13 में एक और मिटेशन आया एक औ मिडी लिस्ट में जो लोग थे उनको यह बिमारी हुई उसको बोला गया M.E.R.S. मर्स खास बात यह थी कि मर्स जो है चीडिया में और मैमल्स में अस्तंधारी जो जानवर हैं उनमें भी यह पाया गया अब आये कि यह कब तक रहेगा तो यह जो 2019 दिसंबर में वाइरस प चुरूआ है ऐसा नहीं होगो यह खतम हो जाएगा कि हमेशा हमारी आपके जिन्दगी में रहेगा हां इसकी वैक्षिन आ जाएगी और शब्चेंजिश होंगे लोगों में प्रतिरोधक चमता आ जाएगी तो फिर कोई बात में इतना खतरना क्या इतना डरने की बात नहीं होगी लेकिन ऐसा नहीं हो है कि यह वाइरस खतम होजाएगा अब आइए कि आपके इस सवाल का जबाब किए जिन्दगीया कैसे ले रहा हि है यह वाइरस होता है यह एक तरह से template है , template का मतलब hope Hindi मोले तो शकर जैसे plastic की कोई सीजे होती है कि अब प्लास्टी की चीजमें उसका जो साचा होता है उसमें आप डालते चले जाए तो साचे से बहुत सारे खिलोने बहुत सारी चीजे आप बनाते चले जाएगा जो तो साचा होगा उसके हिसाब से लाकों की संक्या में करोडों की संक्या में जरूरत के हिसाब के आपके बिजनेस के हिसाब से आप वो चीज़े तियार कर सकते हैं घर में आप देखते हैं गुजिया बनाने का भी आजकल साचा मिलता है इडली बनाने का भी मिलता है तो उसी त यह काम करता है लंक्स में पहुंचने के बाद तो लंक्स में पहुंच गया फिर यह बहुत तीजी से बढ़ता है उसको हम लोग बोलते हैं रिप्लिकेशन करोणों अर्बों की संख्या में पहुंचते हुए इसको देर नहीं लगती और तुरंत तब बिमारी की सुरुवात सुरू हो जाती है अब आते हैं कि दिसंबर 2019 में जो यह किटाणू सुरू हुआ ठीक है फेब्रोरी तक जो स्ट्रेंट इसके पाए गए जो इसके जो जैनेटिक स्ट्रेंट पाए गए तो आरेने का इसमें बदलाव जो नहीं आया है इसको बोला गया इसमें डॉमिनेंट जो था 11 तरह के थे यह लेकिन 11 में जो सबसे ज्यादा डॉमिनेंट था जिसकी वज़े से ज्यादा विमारियां हो रही थी वो था ए टू ए इस्ट्रेंट यह फेब्रोरी तक चला मार्च 20 में पेकिंग इन्वस्टी ने और पास्चर इंस्ट्रिटूट संगाई ने यह बताया कि इसमें कुछ चेंजे जाएं हैं और इसके दो स्ट्रेंट और आए हैं जो एल है और एस है एल स्ट्रेंट और एस स्ट्रेंट की बात आप ऐसे समझें कि जैसे यह वाइरस है तो इसको आप एक मोतियों की माला समझ लिए सिंप्ळ लड़ी दो नहीं दो अलग हो जाती है वह बात में कभी हैं कि तो उस लड़ी में यього बतने हो जिए जब ये वाइरस की एक लड़ी बन गई तो वह अरेने हो जाता है और जो एक एक उसकी जो मोती होती है उसको जीन्स बोलते हैं कि तो इसमें बदलाव आ गया L और S करके L और S में फरक ये था कि L ज्यादा खतरनाक है और L और S में 4% का डिफरेंश है इसके बाद आई ये अप्रेल 2020 22 अप्रेल को जिंग जाओ इन्वर्स्टी है वहां की एक पियर रिव्यूड रिपोर्ट ये नहीं है एक रिपोर्ट है उसमें ये बताया कि ये वाईरस सिर्फ 11 तरीके के नहीं है इनमें बदलाव बहुत आ चुका है ये 30 तरह के हैं और उसमें से 19 का अभी तक कहीं कोई जिक्र ही नहीं था किसी को इस बारे में पता ही नहीं था तो इनके नाम A, B, B1, A1, B2 ऐसे करके ये इनके नाम रखे जाते हैं और उस तरह से होता है ये इन्वर्श्टी की रिपोर्ट ये भी थी इन्होंने इसको ग्रू भी किया और ये देखा कि जैसे किसी मरीज को अगर हलके सिम्टम्स हैं हलकी बिमारी है तो उसमें मान लीजिए एक लाग किटाणू मैं एक जामपूल बता रहा हूँ लेकिन अगर कोई सीरियस है उसको जान क्या खत्रा हो रहा है तो उसमें ये पाया जाता है कि उसमें 60 पुना ज़्यादा किटाणू हो जाता है इसको वाइरल लोड बोला जाता है लेकिन जब इन्होंने कहीं ग्रो किया अर्टिफिस्यल तरीके से एग में पीरो एग में तो वहाँ ये पाया कि ये 700 गुना तक भी जा सकता है मतलब एक लाग पे आपको माइल सिम्टम्स होते है 60 लाग पे 60 गुने पे जाके सीरियस हो जाता है लेकिन ये 700 गुना भी ज़्यादा सीरियस हो सकता है उसमें ग्रो करता है तो इन्होंने कहा कि ये 30 तरह के किटाणू है अब आए एल और एस पे फिर से गुजरात में और इंदोर में ज़्यादा लोगों की मौत हुई 4.97 परसेंट इंदोर में हुआ था 4.57 परसेंट गुजरात में हुआ गुजरात में एक इंस्टिटूट है गुजरात बायो टेकनोलोजी इंस्टिटूट उसके हेड है डॉक्टर जोसी उनका कहना है कि वहाँ पे एल स्ट्रेंड जादा हुआ इसले हुआ मंद्य प्रदेश में ऐसी कोई लैब नहीं है उन्होंने पूने भेजा है पूने वाइरलोजी इंस्टिटूट में अब आईए डॉक्टर एंथोनी एक है ग्लोबल डॉक्टर एंथोनी फॉसी चैंजज़ वोगे और यह बहुत खतर्नाक होगा डॉक्टर चेकब जान भी है इंडिया के बहुत माने-जाने जाने-एंवाने इंमिनयोलोयस्ट माने जाते है उनका भी कहना कि यह बहुत सीरियस है इसमें बहुत सारे चैंज़ज़ आएंगे लेकिन अब आईए डब्लु एचो की तरफ डब्लु एचो की जो टेक्निकल टीम की हेड हैं डॉक्टर मारिया है उनका कहना ये है कि हमारे पास दस अजार इसके टेंपलेट हैं दस अजार जो हैं जीनोम से और इतना म्यूटेशन इसमें नहीं है तो अब आप देखिए कोई काश्मीर की बात कर रहा है कि तीस तरक के हो गए कोई कन्या कुमारी की बात कर रहा है किसाब ऐसा कुई बात ही नहीं है कोई गुजरात के कक्ष की बात कर रहा है किसाब एल और एस इस्ट्रेंज जो बहुत ज़्यादा हो गए कुछ बंगाल की खाई की बात कर रहा है किसाब ऐसा कुछ होते ही नहीं है कहने का मतलब यह है कि इतने कम समय में साइंटिस्ट के लिए भी बैगानिकों के लिए इसको स्टडी करना इसको अध्यन करके फाइनल परेडाम पे निकलना अभी तक पॉसिबल नहीं हो पाया है इसलिए हमारे आपके पास जो है यही चारा है कि जो बेसिक प्रिकोसिंस बताए गए हैं उनको आप फॉलो करें जहां तक दवा का सवाल है जॉन हाफकिन्स इंस्टिट्ट की साइट पे भी है कि 22 अपरेल तक कोई भी दवा प्रोवें नहीं है कि वो फायदा करती है हाँ कुछ नहीं है तो गवर्मेंट्स ने डॉक्टरों ने कुछ नों कुछ ट्राइ करना शुरू किया है लेकिन किसी का भी कोई सबूत नहीं है तो कोई दवा नहीं है कोई वैक्सिन नहीं है कब तक आएगी ये कहना अभी बड़ा मुश्किल है जब तक नहीं आ जाती कितनी एफेक्टिव है कितने उसके साइट एफेक्ट्स हैं कितने उसके नुकसान हैं कितने फायदे हैं वो देखना पड़ेगा प्लाजमा थिरैपी जो दिल्ली में बड़ी चर्चा में रहती है वो कोई प्रोवें थिरैपी नहीं है वो मरीज अपने रिस्क पे लेता है ऐसा मरीज जिसके बचने की कोई उमिन नहीं है तो अल्टिमेटली अंत में आपके लिए यही बसता है मास्क छे फिट की दूरी और ध्यान रखें मास्क लगाना और छे फिट की दूरी दोनों जरूरी है ऐसा नहीं है कि एक दूसरे का सबस्टिट है आप मास्क लगा रहे हैं तो छे फिट की दूरी नहीं रखेंगे दोनों जरूरी है बार बार अपना हाथ दोना 20-30 सेकेंड तक रगड़ रगड़ के घर में रहना बाकी हमारे और वीडियोज भी है Health Inc. की साइट पर जिसमें आपको बहुत useful information दी गई है उसको देखिए लाखों लोगों ने देखा है आप भी उसको देखें बहुत सारी चीजें आप उसमें अपने रोज के जो आपकी दिन चरिया है उसमें काम की जो चीजें है वो उसमें है हमें आपका ख्याल है आप अपना ख्याल रखिए धन्यबाद नमस्कार